नमस्कार, स्वागत है आप सबका narad tv पर। किसी भी भारतीय के लिए bollywood उसके जीवन का एक अहम हिस्सा है और वह दुनिया में कहीं भी रहे अपने देश से bollywood के जरिए जुड़ा रहता है। शायद इसका आकर्षण ही कुछ ऐसा है कि क्या बच्चे और क्या बुजुर्ग, हर कोई इसका दीवाना है। इस bollywood में ऐसे परिवार भी हैं जो पीढ़ी दर पीढ़ी इसको कोई न कोई सितारा देते रहते हैं। हम यहाँ कहीं से भी नेपोटिज्म का समर्थन नहीं कर रहे हैं, हम सिर्फ यहाँ प्रतिभा का सम्मान कर रहे हैं। इन परिवारों के ऐसे भी सदस्य हैं जो bollywood के योग्य नहीं थे और bollywood ने भी उन्हें नकार दिया। एक ऐसे ही परिवार की चर्चा हम अपने आज के इस एपिसोड में करेंगे, जिसके बारे में जानने के लिए आप सभी दर्शक कई दिनों से रिक्वेस्ट कर रहे थे, जो bollywood में कपूर, खान और देओल परिवार जैसा ही महत्व रखता है और वो है देवगन परिवार। तो आइए जानते हैं देवगन परिवार के कुछ ऐसे पहलुओं और कुछ ऐसे सदस्यों के बारे में जिनसे शायद आप लोग अभी तक अनजान हैं। bollywood में देवगन परिवार की नींव रखी थी मशहूर एक्शन डायरेक्टर veeru devgan ने। इन्हीं veeru devgan की संतानों में से एक हैं bollywood के सुपरस्टार ajay devgan. तो एक एक करके हम देवगन परिवार के बारे में आपको बताते हैं। इसकी शुरुआत हम veeru devgan से ही करेंगे। veeru devgan का जन्म 1934 में पंजाब के अमृतसर में हुआ था। किसी भी आम भारतीय किशोर की तरह ही वीरू को फिल्मी दुनिया बड़ी अच्छी लगती थी और फिल्मों में हीरो बनने की चाहत के लिए कुछ दोस्तों के साथ वीरू मुंबई निकल पड़े। साल था 1957। मुंबई आए तो जाना कि जिंदगी कितनी कठोर होती है, हर कदम पर आपकी परीक्षा लेती है। मुंबई शहर और भूख ने उनको तोड़ दिया। जहां उनके साथ आए कुछ दोस्त हार कर अमृतसर लौट गए, वहीं वीरू छोटा मोटा काम करके अपना दिन गुजारने लगे। कभी टैक्सियां साफ कर लेते तो कभी कारपेंटर का काम। जब कुछ हौसला बढ़ा तो फिल्म स्टूडियोज के चक्कर काटने लगे, क्योंकि बनना तो इन्हें हीरो ही था। और इसके लिए वीरू ने 10 साल तक खूब संघर्ष किया। लेकिन उन्हें अब समझ में आ गया कि हिंदी फिल्मों में जो चॉकलेटी चेहरे एक्टर और स्टार बने हुए हैं, उनके सामने उनका कोई चांस नहीं है। खुद veeru devgan ने एक इंटरव्यू में बताया, जब मैंने आईने में अपना चेहरा देखा तो दूसरे स्ट्रगलर्स के मुकाबले खुद को बहुत कमतर महसूस किया, इसलिए मैंने हार मान ली। लेकिन मैंने प्रण किया कि मेरा पहला बेटा एक हीरो ही बनेगा। इसी दौरान काम ढूंढने के सिलसिले में वह डायरेक्टर राज खोसला साहब के पास पहुंच गए, जो उस समय अनीता नाम की एक फिल्म पर काम कर रहे थे। यहाँ वीरू जी की मुलाकात राज खोसला से तो नहीं हुई, लेकिन फिल्म के एक्शन डायरेक्टर ने उन्हें फिल्म में स्टंटमैन का काम ऑफर किया, जिसे वीरू ने स्वीकार कर लिया और जी जान से काम करने लगे। फिल्म में उनकी मेहनत और लगन को देखकर फिल्म के हीरो मनोज कुमार साहब उनसे बहुत प्रभावित हुए और उन्होंने veeru devgan जी को अपनी अगली फिल्म रोटी कपड़ा और मकान के लिए एक्शन डायरेक्टर के तौर पर साइन कर लिया। और यहीं से veeru devgan का करियर bollywood में एक एक्शन डायरेक्टर के रूप में शुरू हुआ, जो उनके लिए बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट साबित हुआ। इसके बाद veeru devgan ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा और अपने फिल्मी करियर में क्रांति, खेल खेल में, सत्यम शिवम सुंदरम, मिस्टर नटवरलाल, हिम्मत वाला, मिस्टर इंडिया, विश्वात्मा जैसी 80 से भी ज्यादा फिल्मों में एक्शन डायरेक्टर के तौर पर काम किया। इन्होंने हर दौर के बड़े सितारों के साथ काम किया है, चाहे वो दिलीप कुमार हों, मनोज कुमार हों, शाहरुख हों या फिर आमिर खान हों। जहां एक तरफ वो एक्शन डायरेक्टर के रूप में मशहूर थे, तो वहीं दूसरी तरफ उन्होंने विश्वात्मा फिल्म में असिस्टेंट डायरेक्टर के तौर पर काम किया और जिगर फिल्म का लेखन भी किया। 1999 में आई फिल्म हिंदुस्तान की कसम का निर्देशन भी किया। इसके अलावा 1981 में आई क्रांति, 1979 में आई सौरभ और 1986 में आई फिल्म सिंहासन में veeru devgan ने अभिनय भी किया। साल 2019 में 85 वर्ष की उम्र में veeru devgan का निधन हो गया। veeru devgan का विवाह वीणा देवगन से हुआ था। इस दंपत्ति की 4 संतानें हैं, जिनमें 2 बेटे अनिल देवगन और 2 बेटियां नीलम और कविता हैं। तो अब बात करते हैं इनकी अगली पीढ़ी यानी कि इनके बच्चों की। veeru devgan के सबसे बड़े बेटे हैं हमारे bollywood के सिंघम सुपरस्टार ajay devgan, जिनका असली नाम है विशाल देवगन। विशाल देवगन ajay devgan कैसे हो गए, इसके पीछे का किस्सा भी बड़ा दिलचस्प है, जो हम आपको आगे बताएंगे। विशाल यानी कि ajay devgan का जन्म 2 अप्रैल 1969 को मुंबई में हुआ था। अजय ने अपनी स्कूल की शिक्षा सिल्वर बीच हाई स्कूल से तो स्नातक की पढ़ाई मीठीबाई कॉलेज मुंबई से पूरी की। और जैसा कि हम आपको पहले ही बता चुके हैं कि veeru devgan साहब ने बहुत पहले ही ठान लिया था कि उनका बेटा फिल्मों में हीरो जरूर बनेगा, जिसके चलते veeru devgan ने अपने बेटे अजय को हीरो बनाने के लिए बहुत मेहनत की। जहां एक तरफ अजय की पढ़ाई चल रही थी तो दूसरी तरफ उनकी फिल्मी दुनिया की ट्रेनिंग भी चल रही थी। जब अजय कॉलेज गए तो उनके लिए डांस क्लासेस शुरू करवाई, घर में जिम बनवाया, उर्दू की क्लास लगवाई, हॉर्स राइडिंग वगैरह सब कुछ करवाया। फिर उन्हें अपनी फिल्मों की एक्शन टीम का हिस्सा बनाने लगे, उन्हें सिखाने लगे कि सेट का माहौल कैसा होता है और इस तरह अजय फिल्म मेकिंग को लेकर बहुत सक्षम हो गए। अजय ने पहली बार एक बाल कलाकार के तौर पर प्यारी बहना नाम की एक फिल्म में कैमरे का सामना किया था, लेकिन अजय की फिल्मी दुनिया में एंट्री हुई 1991 में आई फिल्म फूल और कांटे से। इसके पीछे भी एक रोचक किस्सा है। चूंकि veeru devgan हर हाल में अजय को हीरो बनाना चाहते थे, जिसके चलते उन्होंने फिल्म निर्देशक सलीम अख्तर से मुलाकात की, जो उस समय अपनी फिल्म जिगर के लिए एक नए चेहरे की तलाश में थे। वह अजय से बहुत प्रभावित हुए और अपनी फिल्म के लिए उन्होंने अजय को कास्ट कर लिया। सलीम साहब ने इस बात का जिक्र फिल्म निर्माता दिनेश पटेल से की, जो उस समय कुकू कोहली निर्देशित फिल्म फूल और कांटे का निर्माण कर रहे थे। उन्हें भी अजय अपनी फिल्म के लिए पसंद आ गए और उन्होंने फिल्म के लिए पहले से चुने गए हीरो को हटाकर अजय को इस फिल्म में साइन कर लिया। जिस नए हीरो को इस फिल्म से हटाया गया था, जानते हैं वह कौन थे? वह थे अक्षय कुमार, जो उस समय फिल्मी दुनिया में अपना सिक्का जमाने के लिए संघर्ष कर रहे थे। शायद इसे ही नियति कहते हैं। किसे पता था जिसे हटाया गया है वो आगे चलकर एक सुपरस्टार होगा। खैर, बात चल रही है ajay devgan की, तो उसी को आगे बढ़ाते हैं। विशाल को अपनी पहली फिल्म मिल चुकी थी, लेकिन अपनी शुरुआत से पहले ही इन्होंने अपने जन्म नाम विशाल के स्थान पर अपना स्टेज नाम अजय से बदल दिया, क्योंकि उनके अभिनेता के रूप में लॉन्च होने से पहले ही एक और अन्य अभिनेता विशाल नाम से ही फिल्मी दुनिया में एंट्री कर चुके थे और वह थे मनोज कुमार के बेटे विशाल गोस्वामी। इस तरह इन्होंने अपनी फिल्मी करियर की शुरुआत फूल और कांटे से की, जिसके लिए इन्हें बेस्ट डेब्यू का फिल्म फेयर अवार्ड भी मिला। फूल और कांटे के बाद ajay devgan की फिल्म आई जिगर। इसके बाद अजय ने जान, दिल वाले, सुहाग, जख्म, company, the legend of Bhagat Singh सहित 100 फिल्मों में अपने दमदार अभिनय की छाप छोड़ी, जिसमें जख्म और the legend of Bhagat Singh के लिए इन्हें राष्ट्रीय पुरस्कार से भी नवाजा गया। एक तरफ जहां अजय ने 100 फिल्मों में अभिनय किया है, तो साथ ही साथ शिवाय जैसी फिल्मों का निर्देशन भी किया है। साल 1999 में अजय ने फिल्म अभिनेत्री kajol से शादी की, जो फिल्म अभिनेत्री तनुजा की बेटी और फिल्म अभिनेत्री स्वर्गीय नूतन जी की भांजी हैं। kajol की बहन तनिषा भी फिल्मी दुनिया में सक्रिय हैं। खुद kajol भी bollywood की सबसे बेहतरीन अभिनेत्री के तौर पर जानी जाती हैं, जिन्होंने बाजीगर, दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे, कुछ कुछ होता है, कभी खुशी कभी गम, फना और तान्हाजी जैसी फिल्मों में बेहतरीन अभिनय किया है। अजय और kajol की दो संतानें हैं। इनकी बेटी का नाम न्यासा और बेटे का नाम युग देवगन है। दोनों ही अभी पढ़ाई कर रहे हैं। निश्चित ही आज अजय bollywood के सबसे बेहतरीन कलाकारों में शामिल हैं। इन्हें संपूर्ण कलाकार कहना गलत नहीं होगा, जो हर विधा का अभिनय कर सकते हैं। इनकी इसी प्रतिभा को भारत सरकार ने वर्ष 2016 में पद्मश्री से सम्मानित भी किया है। अब बात करते हैं veeru devgan साहब के दूसरे बेटे और ajay devgan के भाई अनिल देवगन की। जहां एक तरफ अजय को फिल्मों में एक्टिंग करना पसंद है, उसके उलट अनिल को कैमरे के पीछे रहना ज़्यादा पसंद है। इसलिए अनिल देवगन लाइमलाइट से दूर ही रहते हैं और इन्हें क्रिएटिव वर्क ज़्यादा पसंद है। अपने स्कूल की शिक्षा केंद्रीय विद्यालय दिल्ली और कॉलेज की पढ़ाई सरदार भगत सिंह कॉलेज नई दिल्ली से पूरी करने के बाद इन्होंने सुनील अग्निहोत्री और राज कंवर जैसे फिल्म डायरेक्टर को असिस्ट करना शुरू कर दिया और इस तरह इन्होंने अपने bollywood करियर की शुरुआत जीत, जान और इतिहास जैसी फिल्मों में असिस्टेंट डायरेक्टर के तौर पर की। इसके साथ अनिल का रुझान स्क्रिप्ट राइटिंग में भी रहा। आगे जाकर इन्होंने राजू चाचा फिल्म का निर्देशन भी किया, जहां राजू चाचा वर्ष 2000 में रिलीज हुई, जो उस समय तक bollywood की सबसे महंगी फिल्मों में से एक थी। इसमें अनिल के निर्देशन और क्रिएटिव वर्क को काफी तारीफ मिली, लेकिन बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म सफल नहीं हो सकी। इसके बाद अनिल ने ब्लैकमेल और हाले दिल फिल्म का निर्देशन भी किया, लेकिन वो फिल्में भी सफल नहीं हो सकी। फिलहाल अनिल bollywood से दूर हैं और वर्तमान में ajay devgan की production house ajay devgan films का काम संभालते हैं और इसमें वह क्रिएटिव टीम के हेड भी हैं। इस बैनर के तले लगभग 20 फिल्मों का निर्माण हो चुका है, जिसमें शिवाय और तानाजी जैसी फिल्मों में अनिल ने क्रिएटिव डायरेक्टर का काम संभाला है। अनिल देवगन की शादी और परिवार के बारे में कोई जानकारी नहीं मिल पाई है, इसलिए बात करते हैं ajay devgan के बहनों की। veeru devgan की दो बेटियां हैं, जिनका नाम कविता देवगन और नीलम देवगन है। कविता देवगन पूरी तरह से लाइमलाइट से दूर हैं और इनके बारे में हमें कोई भी जानकारी नहीं मिल पाई है। लेकिन ajay devgan की दूसरी बहन नीलम सोशल मीडिया पर बहुत एक्टिव रहती हैं और एक सोशल मीडिया सेलिब्रिटी के तौर पर जानी जाती हैं। इनका विवाह मुंबई के गांधी परिवार में हुआ है और वर्तमान में वह एक स्वतंत्र बिजनेस वुमन है। नीलम के दो बेटे हैं जिनका नाम दानिश गांधी और अमन गांधी है। दोनों ही अपना करियर bollywood में बनाना चाहते हैं और इसके लिए वो तैयारी में भी जुट चुके हैं। नीलम के बड़े बेटे Danish the big bull, helicopter Ella और तानाजी जैसी फिल्मों में असिस्टेंट डायरेक्टर के तौर पर काम भी कर चुके हैं और अपने मामा ajay devgan की तरह ही फिल्मों की बारीकियां सीख रहे हैं। तो दोस्तों, ये थी जानकारी देवगन परिवार की और हम आशा करते हैं ये सदा सफल, स्वस्थ और प्रसन्न रहें और इनकी आने वाली पीढ़ियां भी veeru devgan साहब की विरासत को आगे ले जाएं। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आज का एपिसोड आपको पसंद आया होगा। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हो तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में एक और नई कहानी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।